नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी दवा के बारे में बताऊंगा जो 180 रोगों को दूर करेगी। आप इसे चूस कर लीजिए या पी लीजिए, ये आपके खून गाढ़ा होने की समस्या को दूर करेगी। यदि आपकी नसों में गैस बनती है तो उसका भी इससे कारगर कोई इलाज हो नहीं सकता। यदि आपके खून में कचरा है तो उसको साफ करेगी। दोस्तों आपको वात पित्त और कफ से जुड़ी कोई समस्या है उसका भी ये एक कारगर इलाज है। बस आपने रोजाना सुबह खाली पेट इसको लेना है और जीवन भर आपको नसों में ब्लॉकेज, जोड़ों का दर्द नहीं होगा। दोस्तों आपकी हड्डियां भी वज्र के समान मजबूत हो जाएंगी और आपका किसी भी तरह का कोई भी दर्द नहीं होगा। दोस्तों आज हम आपके लिए एक ऐसा ही चमत्कारी नुस्खा लेकर आए हैं। आपको इस वीडियो में हम दो नुस्खों के बारे में बताएंगे। आप इन दोनों ही नुस्खों का सेवन कीजिए और फिर देखिए चमत्कार कि आपके शरीर में क्या-क्या चमत्कारी बदलाव होंगे। आपका पूरा का पूरा शरीर ही निरोगी बन जाएगा। दोस्तों सबसे पहले नुस्खे के लिए आपको क्या चाहिए? आपको चाहिए एक लहसुन। आप दो से तीन कली लहसुन की ले सकते हैं, आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं जितनी आप खाना चाहें, एक दो तीन। आपने एक छोटा सा टुकड़ा अदरक का लेना है और एक लेनी है मिर्च। अब मिर्च, हरी मिर्च आप लेना चाहें तो ले सकते हैं और नहीं भी लेंगे तब भी कोई दिक्कत नहीं है। दोस्तों आपने इन तीनों को छीलकर इनको कूट लेना है और एक पानी में घोलकर या एक चम्मच लेकर ऊपर से पानी पी लीजिए, चबा चबा कर इसको भी खा लीजिए। दोस्तों ये आपके दिल की सभी ब्लॉक नसों को खोल देगा, आपके पाचन को मजबूत करने में भी हेल्प करेगा, आपके शरीर की कमजोरी का इलाज करेगा, आपकी हड्डियों की कमजोरी को दूर करेगा। आपको जीवन में कभी भी ये नसों की ब्लॉकेज नहीं होगी। और दोस्तों वैसे भी लहसुन तो दिल की बीमारियों के लिए एक कारगर दवा है। यदि आपको दिल की कोई भी बीमारी है, आपका खून गाढ़ा है, खून में कचरा है, तो आपको लहसुन का सेवन करना चाहिए। और यदि आप लहसुन के साथ अदरक को मिला देंगे, लहसुन अपने आप में सौ रोगों की दवा, अदरक अपने आप में सौ रोगों की दवा, यानी आप समझ लीजिए आप अपने शरीर के दो सौ रोगों के लिए इस दवा को ले रहे हैं। और यदि लहसुन और अदरक को मिला दिया जाए तो परिणाम बहुत अधिक चमत्कारी होगा आपके शरीर के लिए। पाचन मजबूत होगा, इम्यून पावर बढ़ेगी, जोड़ों का दर्द, किसी भी प्रकार का दर्द दूर होगा, आपका मोटापा गायब होगा, आपको डायबिटीज़ को कंट्रोल करने में भी हेल्प मिलेगी और कोलेस्ट्रॉल को आप कंट्रोल करेंगे, दिल की बीमारियों से बच रहेंगे, आपका वात पित्त और कफ भी बैलेंस होगा। पर वात पित्त और कफ को बैलेंस करने के लिए मैं दूसरा नुस्खा आपको बता रहा हूँ। दोस्तों दूसरे नुस्खे के लिए आपने चाहिए arjun ki chaal. दोस्तों आप अर्जुन की छाल का एक ऐसा टुकड़ा ले लीजिए, या तो आप इसको धोकर अच्छी तरह से साफ करके ऐसे ही चूस लीजिए सुबह खाली पेट। हर रोज सुबह खाली पेट आप इसको चूस लीजिए या फिर आप इसकी चाय बनाकर पी लीजिए। चाय कैसे बनानी है वो मैं आपको बताता हूँ, लेकिन यदि आप चाय बनाकर पियेंगे तब आपको अधिक चमत्कारी फायदे मिलेंगे। दोस्तों, यदि आप इसका सेवन हर रोज करेंगे ना तब आपको दिल की कोई भी बीमारी नहीं होगी। और वैसे भी आप मार्केट में जितनी भी खून को पतला करने के लिए, कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए यानी बैलेंस करने के लिए या हार्ट ब्लॉकेज को खोलने के लिए जितनी भी दवाइयां देखेंगे उन सब में कहीं ना कहीं उनका बेस arjun ki chaal होती है। इतनी कारगर है दोस्तों। लेकिन यदि आपको भविष्य में सर्जरी वगैरह करानी है तब आपको अर्जुन की छाल का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे आपके शरीर का खून पतला हो जाता है, जिससे कि आपको समस्या होती है। तो अब आपको बताते हैं आपको अर्जुन की छाल की चाय बनानी कैसे है। दोस्तों, आपने क्या करना है, एक गिलास पानी लेकर, एक से दो गिलास पानी लेकर आप आग पर उबलने के लिए रख दीजिए। अब इसमें आप अर्जुन की छाल को धोकर डाल दीजिए। उसमें आप एक छोटा सा Dalchini का टुकड़ा या पाउडर डाल सकते हैं, एक चुटकी आप उसमें डाल दीजिए, वो इसकी पावर को और गुना अधिक बढ़ा देगा और आपके हेल्थ के लिए भी अच्छा होगा। और आपने इसको तब तक उबालना है जैसे आपने दो गिलास पानी लिया था वो एक गिलास न रह जाए, एक गिलास पानी लिया था वो एक कप न रह जाए। और जब वह एक कप रह जाए तब आप इसको आग से नीचे उतार कर छान लीजिए और इस चाय का सेवन कीजिए सुबह खाली पेट। और फिर देखिए आपका वात पित्त और कफ बैलेंस में आ जाएगा। आपको वात पित्त और कफ से जुड़ी कोई भी बीमारी नहीं होगी। आपका पाचन मजबूत होगा, आप पेट के रोगों, कब्ज, गैस और एसिडिटी से बचे रहेंगे। आपकी हड्डियां मजबूत होंगी, खून का कोई भी दोष आपको नहीं होगा, आपके चेहरे पर नया ग्लो आएगा। और दोस्तों, इसका किसी भी तरह का कोई भी नुकसान नहीं है, यानी आप इसको आंख मीचकर हर अवस्था में ले सकते हैं, इसका किसी भी तरह का कोई नुकसान नहीं है। तो दोस्तों, देर किस बात की है, आप भी इस नुस्खे का आज से ही सेवन शुरू कर दीजिए और अपने शरीर को बिल्कुल निरोगी बना दीजिए। अपने शरीर की हर तरह की बीमारी से बचे रहिए। तो दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। तो दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।